नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का UP RO ARO most important question discussion series में स्वागत करता हूं। तो रोज की तरह आज की अपनी इस क्लास में हम लोग फिर डिस्कस करने वाले हैं कुछ प्रश्न जो आपकी आने वाली UP RO ARO परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं कौन कौन से प्रश्न आज की क्लास में आपके लिए शामिल किए गए हैं। तो आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो प्रश्न ये कह रहा है कि तुजुक ए बाबरी पुस्तक के संदर्भ में कौन सा या से कथन सत्य है या फिर है, ये हमसे पूछ रहा है। तो पहला स्टेटमेंट है कि यह अरबी भाषा में लिखी गई आत्मकथा है, इसे अब्दुल रहीम खान खाना ने तुर्की भाषा में अनुवादित किया। ये दो स्टेटमेंट हमें दे रहा है। वैसे अगर हम लोग देखते हैं कि मूल रूप में मतलब जो तुजुक ए बाबरी सबसे पहले लिखी गई थी तो तुजुक ए बाबरी बाबर ने लिखी थी, ठीक है। अब बाबर की ये तुजुक ए बाबरी अपने आप में बहुत ज़्यादा खास है, लेकिन क्या हुआ था कि शुरुआत में जब उसको लिखा गया था तो उसको अरबी भाषा में नहीं लिखा गया था, ठीक है। अरबी भाषा में लिखने का काम इसको नहीं किया गया था। कौन सी भाषा में लिखा गया था इसको? तुर्की भाषा में लिखा गया था, ठीक है। तो तुर्की भाषा में आत्मकथा तैयार की गई थी। आत्मकथा मतलब सीधा ऑटोबायोग्राफी, ठीक है ना, ठीक। चलिए अब पहला स्टेटमेंट तो हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा कह रहा है जैसे अब्दुल रज्जाक खान खाना ने तुर्की भाषा में अनुवादित किया। अब इस स्टेटमेंट को पढ़ के क्या पता चल रहा है, क्या ये स्टेटमेंट सही है और क्या ये स्टेटमेंट गलत है? क्या कहते हैं आप लोग, क्या ये सही है क्या ये गलत है? देखते हैं। अगर आप लोग को इसका अगर समझ में आया था, क्लिक हो जाता तो बिल्कुल कमेंट करना, मैं कमेंट जरूर देखूंगा, ठीक है। मुझे पता चलेगा कि हाँ कितने लोग को पहले क्लिक हुआ था। अब देखो, जब मूल रूप से यह आत्मकथा लिखी गई है तुर्की भाषा के अंदर, तो तुर्की भाषा में इसका अनुवाद कैसे किया जा सकता है? हो सकता है क्या जब तुर्की में ही लिखे तुर्की में अनुवाद हो जाए? नहीं होगा ना, तो ये गलत है। दरअसल अब्दुल रहीम खान खाना ने इसका अनुवाद किया था, लेकिन तुर्की में नहीं किया था, ठीक है, फारसी भाषा में अनुवाद किया था, ठीक है। तो फारसी भाषा में अनुवाद करने का काम किया था और अब्दुल रहीम खाने खाना जो है वो अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। तो हम देखते हैं कि खासतौर पर बाबर के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं पर प्रकाश डालने का काम ये पुस्तक करती है, ठीक है। तो पहला भी गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया, दोनों गलत हो गए, तो प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा कि एक और दो ना, एक और दो दोनों ही गलत है, ठीक है, यानी कि ना तो एक ना कि दो। चीज़ों के लिए ना। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं हमारा क्या कह रहा है। तो हमारा जो दूसरा प्रश्न है वो कह रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं जी, ठीक है। अब एक क्या है वो अभिकथन है और दूसरा जो है वो कारण है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये बताना है कि अभिकथन और कारण में से सही क्या है। अगर दोनों सही है तो फिर ये बताना होगा कि क्या व्याख्या सही हो रही है, व्याख्या सही नहीं हो रही है, ये चीज़ें भी नोटिस करनी होगी। अगर गलत हो गया तो फिर तो आंसर थोड़ा ईजी हो जाता है। पहले कह रहा है कि ब्रिटिश कंपनी बिना कर चुकाए बंगाल से अपने माल का आयात निर्यात कर सकती थी, मतलब कंपनी को करवर नहीं देना, बंगाल में आयात भी करो निर्यात भी करो फिर ही हो आप। वर्ष 1717 में मुगल सम्राट के शाही फरमान द्वारा अंग्रेजों को व्यापारिक विशेषाधिकार प्राप्त थे। तो अब यहाँ पर मुद्दा जो है वो मुद्दा ये आ रहा है कि 1717 क्या कोई फरमान था क्या जिसकी वजह से आयात निर्यात को शुल्क फ्री कर दिया गया था, कोई कर नहीं देना था।
अगर सत्रह सत्रह में ही ऐसा हुआ था जिसकी वजह से कर फ्री हुआ था इनका पूरा मामला, तो सही भी हो जाएंगे दोनों और व्याख्या भी सही हो जाएगी। अगर सत्रह सत्रह का नहीं है, किसी और समय का है, तो दोनों सही हो जाएंगे, व्याख्या नहीं हो पाएगी, लेकिन सही है ना, ऐसा हम कर सकते हैं। या फिर मतलब सत्रह सत्रह का नहीं है, ठीक है, तो किसी और का है या किसी और को दिया गया था या चीज़ें कुछ ऊपर नीचे, तो सही है मतलब किसी मामले में, पर व्याख्या नहीं करता तो फिर हमें जाना पड़ेगा कि व्याख्या सही नहीं करता। अगर कोई एक गलत हो गया तो देखो उसके लिए हमारे पास में यहाँ पर स्टेटमेंट है, या तो एक गलत हो, ऊपर वाला गलत होगा, नीचे वाला सही होगा, नीचे वाला गलत होगा तो ऊपर वाला सही होगा, मतलब एक सही जरूर होगा, इस फॉर्मेट का ये वाला रूल है, ठीक है। तो देखो सत्रह सत्रह में ना मुगल सम्राट ने एक शाही फरमान जारी किया था जिसको कहते हैं दस्तक का अधिकार। क्या कहते हैं? दस्तक, ठीक है। तो दस्तक जारी कर दी थी। दस्तक जब किसी को दे दिया जाता है तो उसका मतलब ये है कि आपको कोई टैक्स वैक्स नहीं देना, कोई कर नहीं चुकाना, आराम से फ्रीली आप ट्रेड व्रेड कर सकते हैं। तो सत्रह सत्रह में ही ये काम हुआ था और मुगल शासक ने शाही फरमान जारी करके अंग्रेजों को ये विशेष अधिकार दे दिया था और इसी वजह से उनको कोई कर देना नहीं होता था। तो बिल्कुल ये वाली बात भी ठीक है, शाही फरमान जारी हुआ था और इसी वजह से कोई कर नहीं देना था, बंगाल से आयात निर्यात कर सकते थे। दोनों ही सही है और व्याख्या भी सही होती है। तो इसी वजह से प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, परेशान होने वाली बात नहीं, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, जर्मनी के रूर बेसिन के बारे में थोड़ी बात करते हैं। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि यह क्षेत्र बिटुमिनस कोयले के लिए प्रसिद्ध है और दूसरा कह रहा है कि यह क्षेत्र राइन नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो बिटुमिनस कोयले के लिए प्रसिद्ध यह क्षेत्र बिल्कुल है, पर यह क्षेत्र राइन नदी के किनारे नहीं है। दरअसल ये जो क्षेत्र है ये क्षेत्र है रूहर नदी के किनारे, ठीक है। रूर बेसिन कह रहे हैं ना, तो रूर बेसिन किससे बनेगा? रूहर नदी से बनेगा, रूहर या रूर नदी इसको कहा जाता है, ठीक है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला ठीक है। इससे उत्तर क्या हो जाएगा हम लोग का? ए हो जाएगा, केवल एक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला कह रहा है कि मौलिक अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है हमें, ठीक। यह अधिकार राज्य के प्राधिकार को विस्तृत करते हैं, यह अधिकार नागरिकों व्यक्ति को विशेष सुविधा प्रदान करते हैं। देखो जब कभी भी हमारे मौलिक अधिकारों की बात होती है तो हम राज्यों को क्या कहते हैं? क्या राज्यों को कहते हैं कि आप कुछ भी चीजें कर सकते हैं मनमर्जी की, या फिर राज्यों को कहते हैं कि आप ये काम नहीं कर सकते? राज्य पे रोक लगती है या फिर उसको पावर मिलती है मौलिक अधिकारों से? तो ऑब्वियसली रोक लगती है ना। तो क्या ये राज्य के प्राधिकार को विस्तृत करते हैं, बात ठीक हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि रोक लगती है। मौलिक अधिकार राज्यों को बांधते हैं अपनी चीजें लागू करने से। जब कभी भी बात होती है मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो गया तो वो काम मान्य नहीं होता व्यवस्था में। तो पहला स्टेटमेंट गलत, यह अधिकार नागरिकों व्यक्तियों को विशेष सुविधा प्रदान करते हैं, ये वाली बात बिल्कुल ठीक है। तो संविधान के अनुच्छेद भाग, संविधान के भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक हमें मौलिक अधिकार देखने को मिल जाते हैं। तो पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा ठीक है, तो इसी हिसाब से केवल दो यानी कि बी हो जाएगा प्रश्न का सही उत्तर हमारे लिए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारे कह रहा है uttar pradesh की एक मृदा के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर बात चल रही है uttar pradesh की परवा या पड़वा मृदा के बारे में। तो कहा जा रहा है कि दो स्टेटमेंट है। यह हल्के लाल भूरे रंग की बलुई दोमट मृदा है। यह मृदा uttar pradesh के मिर्जापुर, सोनभद्र और चंदौली जिलों में पाई जाती है। देखो पहली स्टेटमेंट हल्के भूरे रंग की बलुई दोमट मृदा है, ये वाली बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन मिर्जापुर, सोनभद्र और चंदौली जिले इसके मामले में सही नहीं है। दरअसल इसके जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण जिले हैं वो हैं हमीरपुर, जालौन और यमुना के तटीय क्षेत्र। ठीक है, मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली इसमें नहीं आएगा। तो इसी वजह से पहला स्टेटमेंट सही है और दूसरा गलत है। तो प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा सबसे हम लोग का? प्रश्न का उत्तर हो जाएगा हम लोग के लिए ए, केवल एक सही है। ठीक, चीजें क्लियर। इस मृदा की एक खास बात यह भी है कि इसमें अगर आप ज्वार या फिर चना ऐसी फसलें उगाते हैं तो बहुत अच्छे से उगती है इसके अंदर। ठीक है, चीजें क्लियर है, बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न बात कर रहा है भारत के महान्यायवादी की। कह रहा है कि महान्यायवादी के संदर्भ में दो कथन है, विचार कीजिए जरा एक बार। पहले में कह रहा है कि भारत का महान्यायवादी संसद और मंत्रिमंडल का स्थायी सदस्य होता है। यह संसद की किसी भी सदन में अथवा उसकी समितियों में बोल या कार्यवाही में भाग ले सकता है, इसको अधिकार मिला हुआ है। तो देखिए महान्यायवादी के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो कहाँ जाना पड़ता है हमें? संविधान के अनुच्छेद अट्ठासी में जाना पड़ता है हमें। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद अट्ठासी में आते हैं तो पता चलता है कि भारत में महान्यायवादी का पद होता है, पर यह संसद और मंत्रिमंडल का स्थायी सदस्य नहीं होता है। ना तो ये मंत्रिमंडल का स्थायी सदस्य होगा और ना ही संसद का स्थायी सदस्य होगा, लेकिन बैठ सकता है, बातचीत कर सकता है, पार्टिसिपेट कर सकता है, बोल भी सकता है, बस मत नहीं दे सकता, वोटिंग राइट नहीं है इसके पास में। लेकिन बाकी बैठ कर सुनना, बोलना, ये सब चीज़ों की इसको परमिशन होती है। इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और इसके प्रसाद पर्यंत ही पद पर बना रहता है। ठीक है, चीज़ें क्लियर हैं सभी को? तो अनुच्छेद अट्ठासी याद रखिएगा। तो पहला स्टेटमेंट गलत है और दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। तो इस हिसाब से प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? बी, केवल दो हो जाएगा हमारे प्रश्न का उत्तर। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है कि किसने आर्थिक विकास को गरीबी के विरुद्ध लड़ाई कहा? ठीक है, इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी, महबूब उल हक और जेके मेहता। ठीक है, तो वैसे इंदिरा गांधी और नरेंद्र मोदी से तो आप परिचित हैं ही हैं। महबूब उल हक इकोनॉमिस्ट और जेके मेहता कौन है? तो जेके मेहता जो है वो सीमांत आय की अवधारणा प्रस्तुत की थी, तो ये भी इकोनॉमिस्ट है हमारे लिए। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? देखो बात आर्थिक विकास की है वैसे तो, है ना, तो इसका उत्तर क्या है? महबूब उल हक है। वैसे एक प्रकार से ये ना ऐसा भी लगता है कि हाँ कोई राजनीतिक नारा हो सकता है, है ना, राजनीतिक नारा या कोई राजनीतिक एजेंडा लग सकता है, लेकिन इसका उत्तर जो है वो महबूब उल हक है, क्योंकि महबूब उल हक ने ही बताई थी वाली बात कि देखिए आर्थिक विकास को हम लोग गरीबी गरीबी के विरुद्ध लड़ाई कह सकते हैं। ठीक है, तो यही चीजें हैं। तो प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए अगला प्रश्न जो है हमारा वो मौर्यकालीन प्रशासन की बात कर रहा है और कह रहा है कि मौर्यकालीन प्रशासन में राजधानी पाटलिपुत्र का प्रशासन छह समितियां करती थी और प्रत्येक समिति में पांच पांच सदस्य होते थे। ठीक है, तो देखिए मौर्यकालीन प्रशासन के बारे में ये बात बिल्कुल ठीक है कि राजधानी पाटलिपुत्र जो थी इसका प्रशासन छह समितियों के द्वारा किया जाता था, पर क्या सदस्य पांच पांच ही होते थे? तो बात ये भी ठीक है, सदस्य पांच पांच ही हुआ करते थे। और ये जो समितियां थी ये समितियां सफाई, विदेश विभाग संभालना, रक्षा मतलब जन्म और मृत्यु देखना, इसके अलावा बांटों और मापों का निर्धारण करना, तो इस प्रकार के कार्य किया करती थी। ऐसी जिम्मेदारियां इनके पास होती थी और पांच पांच सदस्य होते थे इन छह की छह समितियों में। ठीक है, तो दोनों ही ठीक है और दोनों ही स्टेटमेंट ठीक हो जाएगा तो प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा?
ए हो जाएगा, ठीक है, एक और दो दोनों ही सही भी है। अगली बात जो हो रही है वो हो रही है ब्रिटिश कंपनी के बारे में। तो ब्रिटिश कंपनी के संदर्भ में दो कथन है, देखते हैं क्या क्या बात सही आ रही है। तो अंग्रेजों ने दक्षिणी भारत में अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में स्थापित की और वर्ष सोलह सौ इक्यावन में कंपनी को हुगली नगर में व्यापार की इजाजत मिली थी, ठीक है। तो अब बात है सबसे पहले कि पहली फैक्ट्री कहाँ इन्होंने स्थापित की और कब स्थापित की थी, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का इतिहास भारत के मामले में निर्णायक भी रहता है, महत्वपूर्ण भी रहता है, पूरे इतिहास के अंदर नए अध्याय जोड़ता है। कहानी जो थी वो मसूलीपट्टनम से शुरू होती है। मसूलीपट्टनम में 1611 में इन्होंने अपनी फैक्ट्री जो थी वो सबसे पहले स्थापित की और चीज़ें यहाँ से शुरू करी। मसूलीपट्टनम को बहुत सी जगह मछलीपट्टनम भी लिखते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे यहाँ पर इन्होंने अपनी स्थिति मजबूत की। दक्षिणी भारत में कोई मजबूत सशक्त साम्राज्य उस समय था नहीं, तो इनको चीज़ें थोड़ी सी ईजी हो गई। बाद में हम लोग देखते हैं कि हुगली के अंदर सोलह सौ इक्यावन में ही इनको इजाज़त मिलती है कि आप व्यापार वगैरह कर लीजिए और चीज़ों को बढ़ाइए, विस्तार दीजिए। तो यहाँ से फिर इनका और ज़्यादा विस्तार तेज़ी से होने लग जाता है, ठीक है। हालांकि जो फैक्ट्रियाँ थी भारत में बहुत सारी जगह फैक्ट्रियाँ थी, ठीक है। हम लोग देखते हैं कि इनकी मुख्य फैक्ट्रियाँ थी वो सूरत में भी थी, भड़ौच में भी थी, अहमदाबाद में भी थी, आगरा में भी थी, ठीक है। ये सभी चीज़ें जो थे बहुत सारे अच्छे से उन्होंने कवर किए थे अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए। और शुरुआत में कॉम्पिटिटर्स भी बहुत ज़्यादा थे, पर धीरे धीरे मोनोपोली अपनी स्थापित कर लेते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है और दोनों ठीक होंगे तो प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, सी, एक और दो दोनों ही सही हैं, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं हमारा क्या कह रहा है। तो हमारा जो अगला प्रश्न है वो कह रहा है व्हाइट लेबल एटीएम के बारे में, ठीक है, कि व्हाइट लेबल एटीएम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट है यहाँ पर, इनका स्वामित्व गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान के पास होता है। फिर कह रहा है कि ऐसे एटीएम में किसी प्रकार का लोगो नहीं होता है, इस एटीएम मशीन में बैंक की कोई ब्रांडिंग नहीं होती है, ठीक है, मतलब लोगो नहीं होता तो ब्रांडिंग नहीं होती, वैसे तो सेम सेम तरह की बात ही कह रहा है, ठीक है। इसका स्वामित्व जो होता है वो गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान के पास होता है। तो कौन सा कथन सही है ये पूछ रहा है हमसे, या फिर सभी सही है ऊपर वाले, ठीक है, किसके साथ जाना चाहेंगे। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो डी है। डी क्यों है? क्योंकि इसका स्वामित्व जो होता है ना वो गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान ही करते हैं, non bank non banking financial institution जो होते हैं वो ही व्हाइट लेबल एटीएम संभालते हैं, ठीक है। और किसी प्रकार का लोगो नहीं होता और ना ही इस पे किसी प्रकार के बैंक की कोई ब्रांडिंग होती है, कुछ भी नहीं होता इसके ऊपर, ठीक है। तो बात सारी सही है आप लोग की, क्लियर है, तो तीनों ही सही है, इसी वजह से क्या होगा, डी जो है वो हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, ठीक, चीज़ें क्लियर, बढ़िया। तो इंपॉर्टेंट है, सभी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। बाकी आप चाहते हैं आपके कोई साथी प्रश्न उत्तर को गलत ना करें तो इसलिए उस तक वीडियो को शेयर कीजिए। बाकी जिनको पसंद आई लाइक जरूर कीजिए और बाकी की बातें होंगी अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे विदा। Thank you so much.